हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। So friends, welcome back again in latest pharmacy with a new important lecture, जिसमें आपको मिलने वाला है आपके industrial pharmacy सेकंड का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही साथ उसका सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। तो प्रीवियस में भी मैंने आपको ऐसे ही प्रोवाइड कराया था, साथ ही साथ इसके कई फायदे हो रहे हैं आपको, जैसे आपको क्वेश्चन मिल जा रहा है एंड उसका सॉल्यूशन भी मिल जा रहा है, कैसे आपको एग्जाम में प्रेजेंट करना है, सारा कुछ आइडिया आपको लग जाएगा एंड आपका सिलेबस भी कंप्लीट होता चलेगा। जैसे प्रीवियस में हमारे जो भी क्वेश्चंस आपको गए थे, अगर आपने देखे होंगे, वहां पर हमारा जनरल कंसाइडरेशन, सिग्निफिकेंस, जो भी हमारी रिक्वायरमेंट्स थी, उसके साथ स्केल अप कंसाइडरेशन, उसमें हमारा सॉलिड, लिक्विड, ओरल सारा कुछ कंप्लीट हो चुका था। यानी साथ ही साथ इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर्मेट क्या हो सकता है, जो भी हमारा क्वेश्चन कैसे बन सकता है और उसको कैसे प्रेजेंट करना है, सारा कुछ आइडिया आपको वहां पे मिल गया था। इसमें हमारा रह गया था SUPAC guideline and platform technology. So आज के इस लेक्चर में हम SUPAC guideline and platform technology से रिलेटेड जो क्वेश्चन बन सकता है वो एंड साथ ही साथ इसका सॉल्यूशन कैसे आपको प्रेजेंट करना है ये भी आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपका SUPAC guideline बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो ये लेक्चर भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आता जरूर है, गिरते पड़ते आपको मिल जाएगा, कहीं ना कहीं फंस ही जाएगा, और कैसे मिलेगा वो फॉर्मेट क्वेश्चन आपको देख के पता चल जाएगा। यहाँ पे देखिए SUPAC से हमारा जो रिलेटेड क्वेश्चन कैसा बन सकता है। फर्स्ट हमारा है write a note on SUPAC, some mention its role, means उसमें कुछ आपको डिस्क्रिप्टिव देना है, उसका नोट लिखना है कैसे क्या है, एंड उसमें उसका रोल लिखना है क्या है SUPAC का रोल। एंड सेकंड हमारा फॉर्मेट आता है फुल फॉर्म ऑफ SUPAC, बहुत पूछता है ये, टू मार्क्स में आपको दे देगा एंड यही जो आपका टाइटल है ये आपने ले वहां पे रिटर्न कर दिया, आपका टू मार्क्स कंफर्म हो गया। Scale up and post approval changes, वही यही आपको इतना लिख देना है। और इसका ऑपरेशन क्या है, तो ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकता है। SUPAC आपको फंसता जरूर है, टू मार्क्स में जरूर फंस जाएगा, सेवन मार्क्स में पूछेगा तो इसका ऑपरेशन पूछेगा या तो शॉर्ट नोट पूछेगा। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब डिस्कस करते हैं आखिर SUPAC है क्या, इसका थोड़ा सा फुल फॉर्म आप समझिए, उसी से आपको ये इसका आइडिया पूरा लग जाएगा। फर्स्ट क्या आता है हमारा स्केल अप, मीन्स कहीं ना कहीं आप बैच साइज बढ़ा रहे हो। बैच साइज का क्या मतलब है, इसको थोड़ा सा पॉइंट मैं आपको डिस्क्रिप्टिव दे दूं कि आपको समझ में आ जाए कि आखिर ये कैसे होता है। मान लीजिए कोई आप प्रोडक्शन करने जा रहे हो, यहाँ पर आप प्रोडक्शन एक लेबोरेटरी स्केल पे कर रहे हो, इसको आपको क्या करना है, आप करना है आपको यहाँ पे दिया गया था कि हाँ आपको हंड्रेड या टेन टैबलेट्स मान लीजिए बनाना था, क्योंकि यहाँ पे आप लेबोरेटरी में बनाए होंगे टैबलेट्स, वहां पे टेन बनाया। आप कहीं अगर आप स्केल अप करोगे तो वहां पर इंडस्ट्रीज में टेन मीन्स दस दस लाख टैबलेट का टैबलेट का टेंडर होता है, तो वहां पर उसको आपको ऐसा तो है नहीं कि जैसे आपने दस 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 ऐसे करके कई बार में बना रहे हो, ऐसा नहीं कर सकते। तो वो आपको क्या है, इसको स्केल अप करनी पड़ेगी, उसी हिसाब से उसको मशीनरी को बढ़ाना पड़ेगा। तो यही होता है हमारा स्केल अप।
And post approval changes. अब ये पोस्ट अप्रूवल चेंजेस का क्या मतलब है? मान लीजिए आपने स्केल अप प्रोसेस की एंड उसके बाद जो भी चेंजेस आपको करना पड़ा, जैसे आपने यहाँ पे दस टेबलेट बनाया था, वहाँ पर आपने फिर इसको किया स्केल अप, वहाँ से आपको सब कुछ हो गया, स्केल अप किया, आपको अप्रूवल मिल गया। अब इसके बाद आपको क्या-क्या चेंज करना पड़ेगा, जैसे कि स्केल अप करने के लिए आपको कंपोजिशन चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आपने जो कंपोजिशन लिया था उसको बढ़ाना पड़ेगा। वहाँ पे वहाँ पे आपकी मशीनरी चेंज होगी, आपने जो भी मशीनरी यहाँ पे यूज की थी वो भी बढ़ाना पड़ेगा। आपको टैंक साइज बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आपने एक बीकर में बनाया था, यहाँ पे आपका बड़ा सा टैंक आएगा, तब इतना सारा आपका टैबलेट ये जो है ये बन पाएगा। तो यही आपका आता है SUPAC एंड इसी की कुछ गाइडलाइंस है जो कि आपको क्या है फॉलो करनी पड़ती है, और कैसे इसका डेफिनेशन जरा समझिए, आपको कंप्लीट क्लियर हो जाएगा। The scale up process and the changes made after approval mean जो आपने स्केल अप किया, जो आपने छोटे स्तर पे बना रहे थे उसका स्केल अप किया, उसके बाद जो भी चेंजेस आपने किए उसमें अप्रूवल के बाद, क्योंकि इसके आपको लेबोरेटरी में जो चीज आपको आपने बनाई वो आपकी कारगर रही, तो उसके लिए आपको अप्रूवल मिल जाएगा कि हाँ आपका ये चीज सही है, अब आप इसको स्केल अप कर सकते हो। अब आपको वहाँ से अप्रूवल मिल गया तो उसमें उसके बाद आप क्या क्या चेंज कर रहे हो, कैसे कंपोजिशन में चेंज हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी आपका चेंज हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग इक्विपमेंट, इक्विपमेंट आपको बड़ा करना पड़ेगा, चेंज ऑफ साइट मीन्स आप लेबोरेटरी में कर रहे हो तो आप वो आपका जो टेन थाउजेंड लाख का टेबलेट का जो टेंडर है वो आप लेबोरेटरी में नहीं बना सकते, उसके लिए आपको कहीं एक स्पेसिफिक साइट चाहिए, एक अच्छी जगह चाहिए, बड़े स्तर की जगह चाहिए। तो ये जारे जो जितने भी ये सारे हैं ये हमारे आते हैं किसके अंदर, SUPAC। एंड इसी की गाइडलाइंस को हमको फॉलो करना पड़ता है कि हाँ ये ये ऐसी ऐसी गाइडलाइंस, ये गाइडलाइंस है, तो इसी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग हमको क्या है ये प्रोसेस करनी पड़ती है। थोड़ा सा समझिए यहाँ पे development of new drug mean जो मैंने अभी आपको बताया था कि आपने न्यू ड्रग बनाई लेबोरेटरी में स्मॉल स्केल पे, जैसे आपने टेन टेबलेट बनाया, अब उसमें आप क्या कर रहे हो, बैच साइज बढ़ा रहे हो, that's called scale up. Mean batch size आप बढ़ाते चले गए, ये आपका स्केल अप प्रोसेस हो गया। अब वहाँ पे जो चेंजेस आप कर रहे हो, चेंजेस आफ्टर अप्रूवल, जो भी आपने बैच साइज बढ़ाया उसके बाद क्या आपको चेंज करना पड़ा है, क्योंकि आपको उसके लिए जितना भी आपकी क्वांटिटी आपको चाहिए उसके लिए आपको बड़े टैंक की, बड़ी मशीनरी की जरूरत होगी, बड़े कंप्रेसर की जरूरत होगी, बड़े मिक्सर की, बड़े इम्पैक्टर की जरूरत होगी, तो सारा कुछ आपको वहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। यही आपका होता है SUPAC। I think आपको क्लियर हो गया होगा। थोड़ा कॉमन कोल्ड है तो आवाज थोड़ी आई थिंक जैसी भी हो, बट मैं ट्राई करूँगा कि अच्छे से अच्छी जाए। नाउ हम देख लेते हैं कि इसकी गाइडलाइंस क्या क्या है। SUPAC guidelines defines, इसमें क्या है, लेवल ऑफ चेंज में हमारा आता है minor change, moderate change and major change. अब इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है अभी आपको क्लियर हो जाएगा, बस लेक्चर के साथ बने रहिएगा।
नेक्स्ट आता है टेस्ट। ये सारा कुछ जो है जैसे इस पे लिखा गया, अगर आप ऐसे एग्जाम में लिख देते हो आपको सेवन में से सेवन मार्क्स, चलिए एक मार्क्स आपकी राइटिंग पे काट भी लिया क्योंकि राइटिंग तो हमारी भी बहुत अच्छी नहीं है, तो वहाँ पे आपको फाइव सिक्स मार्क्स मिल जाएँगे कंफर्म। एंड फाइव सिक्स मार्क्स बहुत होते हैं क्योंकि यूनिवर्सिटी एग्जाम में बहुत नंबर काटता है वो। तो वहाँ पर जैसे टेस्ट में देखिए application test and in vitro sir vivo dissolution test, ये सारा कुछ गाइडलाइंस के अंदर आती है क्योंकि वहाँ पर जब आप चेंज करोगे, स्केल अप करोगे, कंपोजिशन चेंज होगा तो कुछ ना कुछ इफेक्ट आता है क्योंकि आप बढ़ा रहे हो, स्केल अप कर रहे हो। आप जैसे आपको एक छोटे से घर में आप चाय बना रहे हो तो एक छोटे से भगोने में बनाया मीन्स दो लोगों के लिए, वही आपको पूरे आ गए सौ डेढ़ सौ पाँच सौ लोग, तब बना दो तो बड़ा सा जो भगोना होता है उसमें बनाओगे तो कुछ ना कुछ उसमें कंपोजिशन चेंज करोगे, कुछ ना कुछ इधर उधर होगा। तो इसी के लिए ये सारा कुछ in vitro vivo dissolution test वहाँ पर भी आपको परफॉर्म करना होता है। नेक्स्ट आता है फीलिंग, उसमें एनुअल रिपोर्ट होता है, changes being affected supplement and prior approval supplement. ये आपके कुछ फॉर्म्स होते हैं जो कि रिक्वायर्ड होते हैं। किसके लिए रिक्वायर्ड होते हैं? जो आपका ये minor, moderate and major change है, हर एक के लिए अलग-अलग फॉर्म है। तो कैसे आपको क्या-क्या अप्रूवल लेना पड़ता है, और ये जो हमारे अप्रूवल लेने पड़ते हैं ये सारे के सारे यूएसएफडीए से लेने पड़ते हैं। क्या है अभी आगे इसको मैंने डिटेल किया हुआ है इसीलिए मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। आगे उसको अभी रिक्वायरमेंट होगी जहाँ पर आप इसका ऑपरेशन डिस्कस करोगे तो वहाँ पे इसको आपको कंप्लीट इसका क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, These guidelines provide recommendation for post-approval changes in components of composition change, site of manufacture change and manufacturing change. Component composition means आपने जो दस टेबलेट बनाया उसके लिए जो भी आपने कंपोनेंट लिया एंड उसका जो कंपोजिशन मीन्स जितनी उसकी यूनिट, जितनी मात्रा आपने ली थी, जितना आपने वेट किया था, अब उसमें आप चेंज करोगे। नेक्स्ट आता है साइट ऑफ मैन्युफैक्चर, मीन्स आप लेबोरेटरी पे बना रहे थे उसको आप इंडस्ट्री पे जा रहे हो, इंडस्ट्री पे बनाओगे क्योंकि वो टेन लाख टेबलेट्स आप यहाँ पे नहीं बना सकते। नेक्स्ट आता है मैन्युफैक्चरिंग चेंज। अब मैन्युफैक्चरिंग चेंज में हमारा क्या इंक्लूड होता है? प्रोसेस एंड इक्विपमेंट। यहाँ पर आपने लेबोरेटरी में क्या है, कॉमन ले लेते हो कोई चीज, जैसे आपको अगर कोई, अ, पार्टिकल है उसको ट्रिचुएट करना है, उसको फाइन पार्टिकल में करना है, तो आपने क्या है मोर्टार पेस्टल से कर लिया। अब वहाँ पर ट्रिचुएट क्योंकि कंपोजिशन ज्यादा है, वहाँ पे आपको एक इंपैक्टर की जरूरत होगी कि उसको अच्छे से फाइन पार्टिकल्स में चेंज कर सके। एंड इक्विपमेंट, वहाँ पर इक्विपमेंट आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो ये सारे जो भी चेंजेस हो रहे हैं ये पोस्ट अप्रूवल चेंजेस आते हैं हमारे। नेक्स्ट आता है इसका operation. SUPAC is not a regulation but it is a guidance document. ये कोई रेगुलेशन नहीं है, मीन्स इसमें कोई कुछ रेगुलेशन पॉइंट का कुछ आता नहीं, ये इट इज एक गाइडेंस है। और कैसा गाइडेंस है ये भी आप समझिएगा जरा।
इसमें जो गाइडेंस हमारी आती है, this guidance provides recommendation to sponsors. Means जो भी स्पॉन्सर, जैसे आप लेबोरेटरी में जो साइंटिस्ट होते हैं वो इसको क्रिएट करते हैं, मीन्स इसको कोई भी ड्रग को सर्च करते हैं, वहाँ से जब यहाँ इंडस्ट्री में जाना होता है तो वो स्पॉन्सर्स के थ्रू जाता है। जो उसमें जो भी हमारे आते हैं, उन्होंने जो स्पॉन्सर्स लेते हैं वो क्या है, न्यू ड्रग एप्लीकेशन, और फिर abbreviated drug application and abbreviated antibiotic drug application. तो ये हमारे जो है ये इससे अप्रूव्ड होना चाहिए। इस पॉइंट को जरा समझिएगा। मीन जो हमारी ड्रग मिली हमको, जो भी लेबोरेटरी से ड्रग अप्रूवल हुई, वहाँ पे आपने स्केल अप के लिए उसको भेजा, वहाँ से अप्रूव हो गई जो आपकी ड्रग थी। अब आपको उसको स्केल अप किया, स्केल अप करने के लिए सारा कुछ आपका कंप्लीट है। अब उसको जो भी आपको चेंज करना पड़ रहा है उसमें क्या क्या है, तो न्यू ड्रग एप्लीकेशन एंड जो हमारा ए एन डी ए है, ए ए डी ए है, इन जो तीनों से हमारा जब अप्रूवल मिल जाता है, ये क्या है, सारी की सारी U S F D A के थ्रू आती है, तो इनसे अप्रूवल जब मिल जाता है देन आपको क्या है वो स्केल अप पे जाती है। वहाँ पे जब आप उसका बैच साइज बढ़ा रहे होते हो, कोई भी आपकी ड्रग प्रोडक्ट है approved by N D A mean new drug application, abbreviated new drug application and abbreviated antibiotic drug application, तो इनके थ्रू क्या है अप्रूव्ड हो जाती है। तब वहाँ पर क्या आता है, जब इन तीनों से आपको वहाँ पे अप्रूवल मिल गया, तब S U P S C guideline क्या कहती है, वहाँ पर U S F D A जो होता है आपका US food and drug application जो होता है वो रिकमेंड करता है टेस्टिंग एंड फिलिंग एक्शंस को। और किस लिए करता है, वहाँ पर जो भी आपने फार्मास्यूटिकल फिल्म मीन्स जो हायर लेवल पे आप जा रहे हो तो वहाँ पर क्या-क्या आप चेंजेस कर रहे हो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में, उसके लिए जो भी गाइडलाइंस है वो यूएसएफडीए आपको क्या है रिकमेंड करता है। सो, सारा कुछ यही होता है। मीन्स इसमें जो मेन गाइडलाइन इसकी यही है कि आपको जो भी ड्रग आपकी अप्रूवल हुई इन जो आपकी एनडीए, एएनडीए या एएडीए है, उसके बाद क्या है यूएसएफडीए आपको क्या है रिकमेंड करेगी, उसकी टेस्टिंग, उसकी फिलिंग एक्शन, और उसके बाद जो भी आपका फार्मास्यूटिकल में जाएगा उसमें जो आपकी इंडस्ट्री है उसमें बनने के लिए, तो वहाँ पर changes when it changes the manufacturing process mean जो भी वहाँ पर आप मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में चेंज कर रहे हो तो वो सारा कुछ आपको वहाँ पर टेस्टिंग फिलिंग सारा कुछ रिपोर्ट आपको रखना होगा। नेक्स्ट आता है इसी में कि हाँ S U P S C guidelines में ये कैसे कैसे जो हमारी गाइडलाइंस के अंदर कैसे हम चेंज करते हैं, जो कि आपका मैंने बताया था मेजर मॉडरेट एंड जो भी था। तो यहाँ पर जो है relates for some dosage form, जो आपका एस यू पी एस सी है वो कुछ डोसेज फॉर्म पे ही एप्लीकेबल है, ना कि सभी पे। और किन किन पे एप्लीकेबल है, फर्स्ट आपका है इमीडिएट रिलीज। इमीडिएट रिलीज जो कि है आपका सॉलिड ओरल डोसेज फॉर्म, जैसे आपका टेबलेट हो गया, कैप्सूल हो गया, एंड इसमें आपके जेल्स कुछ कैप्सूल जो आते हैं सॉफ्ट कैप्सूल, जिलेटिन कैप्सूल वो भी आता है, एंड ईटीसी लगा दिया केवल उसी के लिए लगा है क्योंकि शायद एक वही और आता है बस। नेक्स्ट आता है मॉडरेट रिलीज।
सॉलिड ओरल डोसेज फॉर्म, इसमें आते हैं आपके delayed release and extended release. ये मीन्स इसके लिए आपको गाइडेंस की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट आप, आपको कुछ फॉर्म इशू कराने पड़ते हैं, अभी आपको अभी, अ, क्लियर कर देंगे क्या फॉर्म आपको इशू कराना पड़ता है। नेक्स्ट आता है topical semi solid dosage form, इसमें आपके क्रीम हो गए, ऑइंटमेंट हो गए, सस्पेंशन, इमल्सन, ये सारे कुछ हो गए। एंड नेक्स्ट आपका आता है SUPAC guidelines, मीन्स कि ये कैसे वर्क करती है, क्या क्या जैसे जो आप चेंजेस कर रहे हो उसके लिए क्या क्या फॉर्म, जैसे आपने क्या इमीडिएट रिलीज देख लिया, मॉडरेट देखा एंड जो भी उस पर एक्सटेंडेड आ रहा था, तो ये सारा कुछ उसमें क्या क्या आपको गाइडलाइंस क्या फॉलो करनी पड़ती हैं। Guidance defines different level of changes, different level of changes require different type of application. Means उसमें क्या है, जो भी आपका चेंजेस कर रहे हो, जैसे आप अगर मॉडरेट चेंज कर रहे हो तो उसके लिए आपको सीबीई थर्टी सप्लीमेंट को क्या है अप्रूवल लेना पड़ेगा, और किससे, यूएसएफडीए से, जो आपकी यूएस फूड एंड ड्रग एप्लीकेशन है उसका आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा। ऐसे ही सेम आपको क्या है जाना पड़ेगा क्या, अगर आप इमीडिएट रिलीज दे रहे हो तो उसके लिए दूसरा एप्लीकेशन फॉर्म होता है। यहाँ पर मैंने केवल एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए ये आपको दे दिया क्योंकि इतना ज्यादा डीप पूछता नहीं है, वैसे सेवन मार्क्स में पूछेगा भी तो उसके लिए जो आपका डिफरेंट स्टेप है चेंजेस के, क्योंकि आप अगर मॉडरेट में चेंज कर रहे हो तो उसमें आपका जो भी प्रोसेस हो रहा है चेंज, मैन्युफैक्चरिंग चेंज हो रहा है, बैच साइज चेंज हो रहा है, वो सारा कुछ आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा। तो वहां पर ये जो चीज है ये आप एग्जाम्पल के तौर पे केवल समझिए। अब इसका रोल क्या है, जो आपका SUPAC है, रोल है to ensure continuing product quality, सब परफॉर्मेंस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डोसेज फॉर्म्स। में जो भी आपने ड्रग आपने बना रखी है उसकी कंटिन्यूअस अप्रूवल होते हुए मीन्स उसकी क्वालिटी एंड परफॉर्मेंस भी बना रहता है, साथ ही साथ उसका क्या होता है कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट भी होता रहता है वहां पे। जैसे आप लेबोरेटरी में बनाया तो उसका कुछ इफेक्ट और था, वहां पर जब फिर से सब कुछ सारे प्रोसेस होते हैं तो उसका इंप्रूवमेंट होता रहता है। जैसे न्यू आपका आता है न्यू फाइंडिंग्स और कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट, ये भी आपको होता है। एंड क्वालिटी बनाए रखने के लिए ये बहुत जरूरी है to ensure continuing product quality में जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है जो जैसी थी वैसी बनी रहे, उससे कम ना हो, उससे ज्यादा और बढ़ जाए, यहाँ पे आपका जो कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट प्रोसेस होता है। नेक्स्ट आता है different step of changes, means क्या क्या स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं चेंजेस के लिए, ये हर एक में आपका अलग होता है। अगर आप मॉडरेट रिलीज के लिए लोगे तो भी इसको सारा आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इमीडिएट के लिए भी ये सारा है। अब साइड चेंजेस, साइड चेंजेस में आपने मॉडरेट रिलीज जो वहां पे बनाया था लेबोरेटरी में, आप लेके गए उसको, अ, फार्मास्यूटिकल फर्म के तौर पे, तो वहां पर आपको साइड चेंज में क्या क्या कैसे क्या चेंज करना है, क्या अप्रूवल लेना है, ये सारा कुछ आपका साइड चेंज में आएगा। चेंज इन बैच साइज, क्योंकि बैच साइज ही एक ऐसा, अ, पॉइंट है, इसी से आपका स्केल अप होता है। मीन चेंजिंग ग्रेजुअली आप तो थोड़ा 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 आप क्या है बैच साइज बढ़ाते जाओगे, आपका स्केल अप चल रहा है वहां पे। मैन्युफैक्चरिंग चेंजेस, उसमें आपका प्रोसेस एंड इक्विपमेंट चेंज होता है।
In vitro dissolution data means यहाँ पर आप पहले करोगे कि किसी आर्टिफिशियल चैम्बर में जो भी आप ड्रग बना रहे हो उसका डिजोल्यूशन कैसा है, डिजोल्यूशन प्रोफाइल उसका कंप्लीट कैसे, कितनी टाइम ले रहा है, कितनी देर ले रहा है, ब्रेकडाउन हो रहा है, तो ये सारा कुछ आपका इसमें आएगा। फिर आता है इन वीवो बायो इक्विवेलेंस, मीन्स अगर आप इन विट्रो कंप्लीट हुआ उसके बाद इन वीवो मीन्स किसी एक ह्यूमन बॉडी के अंदर या एक किसी ह्यूमन सेल के अंदर आप स्टडी कर रहे हो आप, तो वहाँ पर क्या इफेक्ट आ रहा है उसका, तो उसको भी आप स्टडी करोगे कि क्या क्या उसकी कितनी एफिकेसी आई, कितना हमारे लिए सेफ है और कितना हमारे लिए जो भी हम डिजीज, जिस डिजीज के लिए जो ड्रग बनाए हैं कितना उस पर वो इफेक्टिव है। तो ये सारा कुछ आपका SUPAC में इस, यही इतना कुछ चेंज करना पड़ता है। यही सारा जितना भी सब कुछ था ये scale up and post approval changes में ही आता है। एंड ज्यादा कुछ इसमें है नहीं, बस आपको सिंपल सा समझना है कि किसी को स्मॉल स्केल पे बड़े स्केल पे ले जाने के लिए हमको क्या क्या चेंज करना है। आपको अप्रूवल मिला, अप्रूवल के बाद अब इसको स्केल अप करने के लिए ऐसा तो है नहीं कि हाँ आप उसी में बनाते जा रहे हो बनाते जा रहे हो थोड़ा थोड़ा उसे थोड़ा थोड़ा इकट्ठा कर रहे हो, ऐसा नहीं होता। वहाँ पर आपको क्या स्केल अप के लिए अप्रूवल मिला कि हाँ आप ये चीज आप बड़े स्तर पे बना सकते हो, उसके लिए आप एक अच्छी साइट लोगे, वहाँ पे अच्छी मशीनरी होगी, बड़ी मशीनरी होगी, तो वहाँ पे आप बनाओगे। तो यही सारा कुछ है इसमें इन्वॉल्व होता है जो कि SUPAC है। नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है Platform Technology. Platform Technology भी इसी से थोड़ा रिलेटेड ही, मैं जरा सिंपल से समझ लीजिए। Platform technologies are a valuable tool used to enhance the drug safety, efficacy, efficiency, सब quality in the drug product development. Means कोई भी ड्रग प्रोडक्ट आप डेवलप कर रहे हो उसकी जो भी है ड्रग की सेफ्टी, क्वालिटी, एफिशिएंसी, ये सब बढ़ाने के लिए आपको क्या है Platform Technology. प्लेटफॉर्म एक समझिए जैसे किसी चीज का एक प्लेटफॉर्म होता है, कोई चीज आप बना रहे हो उसका एक प्लेटफॉर्म होता है। तो यहाँ पर आप कोई ड्रग बना रहे हो, ड्रग डेवलपमेंट कर रहे हो, उसका भी एक प्लेटफॉर्म होता है। और कैसे होता है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में क्या है, वहाँ पे अच्छे अच्छे साइंटिस्ट होते हैं, विद साइंटिस्ट, वो क्या करते हैं, बहुत सारे इनोवेटिव आइडियाज लाते हैं जो कि मार्केट नीड को फुलफिल करता है। यही आप समझिए ये प्लेटफॉर्म बनता कैसे, ये जो Platform Technology है वो आखिर है क्या, ये कैसे क्रिएट होती है। मीन्स रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उसमें अच्छे अच्छे साइंटिस्ट होते हैं, वो बहुत अच्छे अच्छी आइडियाज लाते हैं, इनोवेटिव आइडियाज होती हैं जो कि मार्केट नीड को कंप्लीट करती हैं। Come up by talented scientist, mean जो भी टैलेंटेड, आप सब भी टैलेंटेड हो, बहुत अच्छे मेडिसिन को सर्च करोगे आप लोग, ये मुझे पता ही है। तो यहाँ पर जो भी टैलेंटेड साइंटिस्ट होते हैं वो क्या है, इनोवेटिव आइडियाज लाते हैं। अब उन आइडियाज को क्या करेंगे, एक्सप्लोरेशन करेंगे। जो भी आइडिया उन्होंने बनाया, जैसे कोई भी आप ड्रग बना रहे हो उसमें उन्होंने कहा कि हाँ हम इसमें ये चीज लगाएँगे तो इसका डिजोल्यूशन बढ़ जाएगा, इसकी एफिकेसी बढ़ जाएगी। तो वहाँ पर उन्होंने क्या है, एक्सप्लोरेशन के बाद उसको उस पर अप्लाई किया।
सो ये जो सारा कुछ हो रहा है ये एक सीमित एक प्लेस पे हो रहा है, जैसे एक प्लेटफॉर्म बनता है ये कि हाँ यहाँ ऐसे ये हो रही है, तो ये सारी ये जो भी प्रोसेस हो रही है एक प्लेटफॉर्म टेक्नोलॉजी कहलाती है। ये सारा कॉम्बिनेशन जो भी आपने यहाँ पे देखा, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से लेकर आइडियाज आ रहे हैं, साइंटिस्ट आ रहे हैं, वो वर्क कर रहे हैं, उसका फिर बड़े स्तर पे एक्सप्लोरेशन करके उसको और अप्रूव कर रहे हैं, तो ये सारा कुछ आपका एक कहलाता है platform technology. And platform technology का मेन रोल क्या होता है, इनहेंस करना ड्रग की सेफ्टी को, एफिकेसी को, एफिशिएंसी को, क्वालिटी को, जो कि प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए होता है। तो ये सारा कुछ मिस इसी से इसको रिलेट कर दीजिए। ये आपका बहुत सिंपल सी चीज है कि प्लेटफॉर्म, किसी चीज का प्लेटफॉर्म जहां से वो सब कुछ चलता है, सारे प्रोसेस को कंट्रोलिंग होता है एंड वहां से उसका इंप्रूवमेंट होता रहता है, जिससे उसकी एफिकेसी बढ़ रही है। में सारा कुछ एक चीज को क्या करने के लिए, उसको और अच्छा करने के लिए होता है, एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है। तो ये सारा कुछ आपका कंप्लीट हो चुका है। एंड इसी के साथ आपकी industrial pharmacy फर्स्ट की यूनिट फर्स्ट कंप्लीट हो गई। साथ ही साथ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड उसका सॉल्यूशन भी मिल गया। आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ आपको मिलेगा हमारी वेबसाइट www.latestlearnpharmacy.com पर। एंड कोई क्वेरी कोई डाउट हो तो आप हमसे पर्सनल पूछ सकते हो या वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए, सो आपको रिप्लाई मिल जाएगा। So thanks a lot and thank you so much to all.